आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपको बता दूं कि भारत ने पाकिस्तान को दुनिया की सबसे बड़ी destabilising force बोल दिया है। हम बात करेंगे इसकी, चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले फटाफट। और अच्छा, एक चीज़ और बता दूं कि इंस्टा पे हमारा ऑफिशियल पेज हमने बना दिया है, फेसबुक पे भी बनाएंगे दोस्तों बहुत जल्द। तो जो भी अनाउंसमेंट है, रिक्रूटमेंट से रिलेटेड अपडेट्स हैं, सारे Current affairs, सारे वीडियोस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे एक जगह। और इंस्टा पे आपको पता है ऐड भी नहीं आते, तो आप यहाँ पे फॉलो हमको कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, study glows का पेज है। और टेलीग्राम पे आप आएँ, यहाँ पे आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगी। तो भाई देखो, पाकिस्तान आपको पता ही है कि मैंने आपको पहले बताया था कि पाकिस्तान की जो आईएसआई है और जो इनकी आर्मी है, मैंने खुद ही बोला था, लगता है शायद <laughs> भारत ने मेरी बात सुन ली कि सबसे destabilising force है पाकिस्तान से लोगों। भाई वो, वो तो उनका तो कोई कुछ नहीं है, उनका क्या कसूर, लेकिन जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है बहुत बेकार है, बहुत ही बकवास। सबसे बड़े आतंकी ग्रुप यही है, आईएसआई और इनकी जो फोर्स है। तो भारत ने भी यही बोला है, बार बार kashmir issue को यूनाइटेड नेशंस पे पता नहीं क्यों कर रहा है। अभी भारत पीओके का इशू नहीं उठा रहा है, अभी पीओके का भारत उठाने लगेगा तो पाकिस्तान रोने लगेगा। तो वही बता रहे, बार बार kashmir issue को यूनाइटेड नेशंस में पाकिस्तान द्वारा उठाया जा रहा है। तो भारत ने बोला है कि भाई देखो, हम पाकिस्तान से कभी भी कंस्ट्रक्टिव कंट्रीब्यूशन की अपेक्षा नहीं रख सकते। वो देश जो आतंकियों को पनाह देता है, ग्लोबल टेररिज्म का एपिसेंटर है, उससे तुम क्या उम्मीद रखोगे? दुनिया की सबसे बड़ी destabilising force है। इतने कड़े शब्दों में भारत ने पाकिस्तान को बोला है। भारत के जो परमानेंट मिशन के काउंसलर हैं ए अमरनाथ, उन्होंने मंडे को बोला, कल बोला, मतलब, मतलब परसों बोला, मतलब कि देखो भाई, भारत को कोई एडवाइस नहीं चाहिए उस देश से, तो बिल्कुल नहीं चाहिए जो जिसका ट्रैक रिकॉर्ड है न्यूक्लियर मटेरियल या टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट करने का, तो उससे तो बिल्कुल नहीं चाहिए। और पाकिस्तान ये जो डेस्परेट अटेम्प्ट्स कर रहा है, दूसरों की सैंक्टिटी को अब्यूज कर रहा है, ये हमारे कलेक्टिव कंटेंट, मतलब सारे देशों को साथ में आके पाकिस्तान को कंटेम्प्ट करना पड़ेगा। लेकिन वही है कि भाई इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में इन सबके अपने अपने मंसूबे हैं। अब जिनको पाकिस्तान के साथ जाना है वो पाकिस्तान के साथ जाएंगे, उनको लगता है कि उनके साथ जाने में ज़्यादा अच्छा है, और जिनको भारत, जो भारत के साथ है भारत के साथ ही है।
तो ये है, और हमारे शानदार Courses आते हैं, आप जरूर हमारे ऐप को डाउनलोड करके। तो पाकिस्तान का जो इन्वॉय है यूनाइटेड नेशन का, मुनीर अकरम, फिर से उसने भाई यूनाइटेड नेशन की मीटिंग खत्म हो गई है, UNGA United Nation General Assembly की मीटिंग खत्म हो गई है। अब फर्स्ट कमेटी की पहली मीटिंग थी। अच्छा, फर्स्ट कमेटी डिसआर्मामेंट और इंटरनेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पे बात करती है। फिर से वही रोना पाकिस्तान का कि भैया ऐसा है कि भारत ने जो है, भारत ने जबरदस्ती jammu & kashmir में कब्जा करके रखा हुआ है, इलीगल, ये सब उल्टी सीधी उल्टी सीधी बकवास कर रहा है। तो भारत ने फिर बोला, अमरनाथ ने बोला कि बेटे देखो, बेटा देखो एक चीज समझ लो कि पूरा का पूरा jammu & kashmir हमारा है और हमेशा हमारा रहेगा। अब बात खाली पीओके पे होगी, तो जो भी पाकिस्तान ने जो एरिया है कश्मीर जो तुमने ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, अब उसको छोड़ो और तुरंत छोड़ो, क्योंकि it is illegal occupation of yours. तो ये जो तुम्हारी आदत है ना आतंकियों को पालने की, उनको रखने की, उनको सपोर्ट करने की, तुमसे कोई कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता, तुम ऐसे ही रहोगे। बहुत कड़े शब्दों में भारत ने बोला, इस बार लताड़ दिया है समझिए। लेकिन कुछ लोग बेशरम होते हैं, वो फिर से अभी पाकिस्तान बोलेगा यही चीज। तो ये चीज है। अब पाकिस्तान एनवॉय इंडिया के डिफेंस आर्सेनल पे बोल रहा था, तब फिर से भारत ने बोला कि बेटा बेटा हम रिस्पॉन्सिबल स्टेट हैं, तुम्हारी तरह नहीं इररिस्पॉन्सिबल स्टेट। वैसे आपको बता दूं कि जब ये जो रिप्लाई होता है ये बहुत ही सभ्य भाषा में होता है, मैं तो ऐसे, लेकिन इन बिटवीन द लाइंस ऐसे ही है। अगर आप इसको इंटरप्रेट करोगे ना तो यही है। तो बोला कि बेटा हम रिस्पॉन्सिबल स्टेट हैं, हमको पता है, हम इंटरनेशनल ट्रीटीज को हमने साइन की है, जो ऑब्लिगेशंस हैं वो हम करते हैं, हम अवॉइड करते हैं, तुम्हारी तरह इररिस्पॉन्सिबल नहीं है हम। तो तुमसे हमको कोई भी एडवाइस एडवाइस नहीं चाहिए जिसका रिकॉर्ड ही, ट्रैक रिकॉर्ड इतना बेकार है। न्यूक्लियर मटेरियल को एक्सपोर्ट करने का, टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट, और वो भी वहां पे देने का जहां पे स्टेबिलिटी, अनस्टेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ेगी। भारत के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, they are not they are not confined to a region. तो हमेशा भारत ने इस इश्यू को ग्लोबली, ग्लोबल कंटेक्स्ट में देखा है। जैसे आतंकवाद का इशू खाली भारत का नहीं है, तो भारत लगातार शुरुआत से ही बोल रहा था कि भाई आतंकवाद एक बहुत बड़ा मुद्दा है और अमेरिका को इस पे सोचना चाहिए। वो तो 9/11 के बाद अमेरिका ने सोचना शुरू किया। तो ये जो सिक्योरिटी कंसर्न्स है ना, ये पूरे रीजन को हिट करने वाले हैं। हमारा तो कंस्ट्रक्टिव अप्रोच है डिसआर्मामेंट पे, लेकिन पाकिस्तान का डिसरप्टिव रहा है। पाकिस्तान चाहता है कि बस अशांति फैलाई जाए और इधर बम फोड़े उधर बम, इस आतंकी ग्रुप को सपोर्ट किया जाए। पता नहीं क्यों चाहता है ऐसा, क्या है। अरे जो पैसा तुम इन लोगों को दे रहे हो वो जाके अपने देश में लगा दो, ग्लोबल क्लाइमेट चेंज में कुछ थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन कर दो। नहीं, वो नहीं करेंगे। पाकिस्तान के लोग मर रहे हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता।
अमरनाथ ने बोला है कि भाई 25 साल हो गए हैं और अभी तक दुनिया जो पाकिस्तान की ऑब्स्ट्रक्शनिस्ट एक टैक्टिस्ट है ना, उस उसका प्राइस वो पे कर रहे हैं, दुनिया पे कर रही है। कहने का मतलब यही था कि जो पाकिस्तान ने आतंकियों को पनाह दी है, ओसामा बिन लादेन तो पाकिस्तान में मिला ना, ये बहुत बड़ा एक आर्ग्यूमेंट दिया जाता है जब भी पाकिस्तान, तो भाई ओसामा बिन लादेन और पाकिस्तान कुछ वो बोल भी नहीं सकता। ऐसा कैसे हो सकता है कि इतना बड़ा आतंकी, इतना बड़ा आतंकी पाकिस्तान के घर में है, इसको पाकिस्तान को पता नहीं था क्या? <laughs> अरे उसी ने ही शरण दी, सब पता था। तो वही है कि कल वैसे आपको बता दूं कि मैंने वो लेक्चर भी लिया था कि हमारे जो नए एयर, एयर, एयरफोर्स चीफ हैं, उन्होंने वी आर चौधरी ने, उन्होंने बोला कि भाई देखो कोई भी वॉर हो, टू फ्रंट वॉर पे हम तैयार हैं, आ जाओ लड़ लो। इधर एल ए सी पे चाइना ने बेसिस बनाए हुए हैं लेकिन हम पूरे तैयार। तो ये पाकिस्तान <laughs> वही है सारी चीजें। तो ये जो भी कर रहा है ना, ये हम लोग एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है और जितनी भी न्यूक्लियर ट्रीटीज हैं वो पाकिस्तान ने सबका हनन किया हुआ है। Fissile material cut off treaty जो कि 2009 में पाकिस्तान ने लगातार उस नेगोशिएशन को ब्लॉक किया हुआ है। हम तो डिसआर्मामेंट का प्रोग्राम जो है वो बिल्कुल आ, आ, हम कैरी आउट करते हैं, हम बिल्कुल तैयार हैं डिसआर्मामेंट करने के लिए। हम चाहते हैं कि दुनिया एक अच्छी बढ़िया जगह बने दुनिया, लेकिन पाकिस्तान उसको ब्लॉक करता है क्योंकि उसको पता है कि नहीं, हथियार जमा करते रहो, जमा करते रहो, फिर उसी हथियार से अपने ही देश को बर्बाद कर लो। तालिबान पे आपको देखा है ना दोस्तों क्या हो रहा है, पिछले दो हफ्ते में पाकिस्तान की सेना पे भयंकर भीषण हमले हुए हैं और ये अभी और होंगे। ये चीज है। अमरनाथ ने यह भी बोला है कि आ, पाकिस्तान ने प्रोग्राम ऑफ वर्क ये पाकिस्तान ये जो ज्वाइन किया है कंसेंसस इस पे पूरा का पूरा रहा है। पाकिस्तान ने अपना ट्रू कैरेक्टर दिखा दिया। प्रोग्राम ऑफ वर्क में वही न्यूक्लियर मटेरियल पे खत्म करना, डिसआर्मामेंट, लेकिन पाकिस्तान ने कंप्लीट यू टर्न ले लिया और कोई भी इस पे काम हुआ ही नहीं, पूरा ब्लॉक कर दिया इस पे। तो इसीलिए पाकिस्तान को बोलते हैं कि भाई he is the epicentre of global terrorism, दुनिया की सबसे बड़ी destabilising force है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में नंबर वन। कोई भी रिगार्ड नहीं है, no regard for United Nation principle, फर्क नहीं पड़ता। पाकिस्तान और चाइना दुनिया को ठेंगे पे रखते हैं, सच में बता रहे, औकात कुछ नहीं है लेकिन रखेंगे जरूर। यूनाइटेड नेशन प्रिंसिपल को एकदम डिसरिगार्ड करना। पाकिस्तान का परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो है वो पीस और सिक्योरिटी की बात करता है और उधर प्रधानमंत्री इमरान खान जो है वो ओसामा बिन लादेन को ग्लोरीफाई करता है, कहता है तो शहीद है। तो इससे बड़ी हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है, इससे बड़ी हिपोक्रेसी डुप्लिसिटी हो सकती है क्या, बताइए। अमरनाथ ने बोला है।
अमरनाथ ने बोला कि जनरल असेंबली की फर्स्ट कमेटी जो है ये कोई फोरम नहीं है बायलेटरल या रीजनल इश्यूज को डिस्कस करने का। कश्मीर का मुद्दा यहां लेके आ गए, जाके पढ़ के आओ, ये भी तुमको हम लेसन्स दें। ये कोई फोरम नहीं है कि उठा के कश्मीर का इशू, ये भाई एजेंडा है ताकि डिसआर्मामेंट, इंटरनेशनल सिक्योरिटी की बात की जाती है। हर जगह कश्मीर कश्मीर, खूब लताड़ा, बहुत लताड़ा। तो वही है, we wish to reiterate that regional security issues have no place in the first community consideration. ये रीजनल इशू है, तो जाके जब यूनाइटेड नेशन में बोलो ना जाके, वहां तो कुछ बोले नहीं, बोलते हो तो मुंह की खाते हो। तो कमिटी ने, मतलब इन्होंने बोला कि committee should not only categorically reject Pakistan के जो कमेंट्स आए हैं और विशेष डिजाइन है, लेकिन कलेक्टिवली पाकिस्तान को कंडेम भी करे। लगातार जो पॉलिटिसाइज करता रहता है, आतंक को पॉलिटिसाइज करने की, भाई मुझे तो लग रहा है कि अभी कुछ <laughs> अगले इलेक्शन में हाफिज सईद लड़ेगा पाकिस्तान की तरफ से, आप देखिएगा। तो ये जो करता है इसको बंद करना चाहिए। तो अमरनाथ ने राइट ऑफ रिप्लाई दिया है जब पाकिस्तान ने इस चीज को बोला। और यही है कि लगातार भारत के खिलाफ हेट्रेड फैलाता रहता है, इनसिक्योरिटी है। जब अभी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में आपने देखा कि भारत ने पाकिस्तान की बहुत मदद भी की, और भारत कभी भी पाकिस्तान को ऐसा छोटा भाई ही मानता है, कोई ऐसा उसका हाथ नहीं छोड़ा है, हमेशा समझाता है। वो कहते नहीं कि कभी कभी छोटे भाई को समझाना पड़ता है कि बेटा तुम गलत जा रहे हो, समझते ही नहीं भाई, नहीं हम गलत ही जाएंगे, हम परेशानी करेंगे, यही हिसाब किताब है। और हम प्राउड हैं, हमारी वैल्यूज इतनी अच्छी है, वी आर प्राउड। तो यही चीज है, होपलेस एफर्ट्स हैं। पाकिस्तान का धोखा साफ साफ दिखता है, डबल स्पीक दिखती है। और अब अब वक्त आ गया कि पाकिस्तान जो भी कर रहा है अकाउंटेबल हुआ रहे, मतलब पूरी दुनिया उसके ऊपर प्रेशर बना कि भाई अब तुम इसकी जिम्मेदारी लो, ये वॉयलेंस और हेट जो फैला रहे हो। अमरनाथ ने ये भी बोला कि पाकिस्तान का बेसलेस एजुकेशन जो है, बेसलेस एक्यूजेशन अगेंस्ट इंडिया, ये बेकार है। ये उस देश से आ रहा है जहां पे मुस्लिम्स को भी रेप्रेस किया जाता है, माइनॉरिटीज को रेप्रेस किया जाता है। कंपल्सिव ऑब्सेशन है भारत को लेकर, पता नहीं क्या ऑब्सेशन है। तो ये चीज है। तो अगर कुछ भी मेरे देश के खिलाफ ये फॉल्स एजेंडा या प्रोपेगेंडा फैलाया जाएगा तो मैं यही बोलूंगा। लंबा चौड़ा स्टेटमेंट दिया है और सही <clears throat> सही दिया है, लेकिन पाकिस्तान फिर बोलेगा, फिर मुंह की खाएगा। तो आप इंस्टा को ज्वाइन करना ना भूलें, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिख दिया है। Thank you so much.